Units of force. Forces are measured in units called newton, ठीक है? न्यूटन से जो है आप फोर्स को नाप सकते हैं। क्या होता है एक न्यूटन? आप ऐसा समझिए कि अगर एक किलोग्राम की कोई चीज है, उसे उठाने के लिए जितने फोर्स किया कहें तो जितने जोर की जरूरत लगेगी ना आपको उठाने के लिए, कहें तो जितने ताकत की जरूरत लगेगी आपको, उसी को आप बोलेंगे। ताकत तो पावर हो गई है ना, तो आप समझिए कि जितना फोर्स लगेगा एक किलो वजन उठाने के लिए, उसी को आप बोलते हैं दस न्यूटन या फिर नाइन पॉइंट एट न्यूटन। देखिए लिख भी रखा है यहाँ पे आगे, named after English scientist sir Isaac Newton, ठीक है। आइजैक न्यूटन का नाम बहुत फेमस है दुनिया में, सबसे बड़े साइंटिस्ट के नाम से फेमस है, है ना। Who made many discoveries about forces and movement they produce. Kilogram weight, ठीक है, is also a unit of force. Kilogram weight जो है, मतलब वेट जो है क्या है, फोर्स की एक यूनिट है, ठीक है। जहां पे एक किलो का मतलब होता है कि उसको उठाने के लिए, मतलब एक किलो वज-, अ, ग्राम का वजन जो है ना, उसको उठाने के लिए आपको लगाना पड़ेगा 9.8 न्यूटन का फोर्स। क्यों? क्योंकि उसके ऑपोजिट में उस एक किलोग्राम वाली चीज को अर्थ अपनी तरफ खींच रहा है इसी 9.8 न्यूटन के फोर्स से, तो आपको भी इतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा ना उसको ऊपर उठाने के लिए। आगे देखिए, मेजरिंग फोर्स, मेजर कैसे करें जाए फोर्स को? The most commonly used force measuring instrument is the spring balance. Spring balance क्या चीज होती है? देखिए ये होता है आपका स्प्रिंग बैलेंस। नीचे आप वजन को लटकाइए, यहाँ पे आ जाएगा वो एक न्यूटन फोर्स लग रही है उसको उठाने में, दो न्यूटन या तीन न्यूटन, जैसा भी आप चाहें। वरना आप इधर भी आप जैसे चाहें दोनों तरफ से पकड़ लीजिए इसको और खींचिए, और तो उससे आपको पता चलता है कि आप अपने दोनों हाथों से कितने फोर्स को लगा रहे हैं इस स्प्रिंग के ऊपर, ठीक है, कितना न्यूटन फोर्स लगा रहे हैं वो पता लग जाएगा। तो यही इंस्ट्रूमेंट आप इस्तेमाल कर सकते हैं कहीं पे भी आपको पता लगाना हो कि भाई कितनी फोर्स किस चीज पे लग रही है या नहीं। It consists of a helical spring in a case marked in Newton. उसी के बारे में बात करें भाई, एक केस के अंदर जो है आपका एक स्प्रिंग टाइप की लगी होती है, ठीक है। अ, आगे बोल रहे हैं डू यू नो कि अगर आपका वेट है 50 किलोग्राम, मान लेते हैं आपका वेट है 50 किलोग्राम, तो आपको उठाने के लिए कितने फोर्स की जरूरत पड़ेगी न्यूटन में? तो बिल्कुल ही आसान है, 50 को आप मल्टीप्लाई कर दिए 9.8 से, और 9.8 से भी क्या आप पूरा 10 लेकर चल लिए ना, यहाँ पे लिखा हुआ देखिए 9.8, इसको आप 10 मान सकते हैं रफली। तो मतलब आपका वजन है मान लिए 50 किलो, ठीक है, तो आपको उठाने के लिए वजन लगेगा पा-, 50 इंटू दस, मतलब कि 500 न्यूटन, ठीक है, 500 न्यूटन का फोर्स लगाना पड़ेगा तब आपको कोई इंसान उठा सकता है हवा में, ठीक है।
आगे देखते हैं, बोल रहे हैं force has a magnitude and a direction. Magnitude होता है किसी चीज की तीव्रता, कौन सी चीज कम है या ज्यादा है, अमाउंट में अगर बात करें तो उसको हम मैग्नीट्यूड बोलते हैं। डायरेक्शन आपको पता ही है कि दिशा को बोलते हैं, कि दोनों चीजें होना जरूरी है तब वो चीज फोर्स कहलाती है, ठीक है। मतलब कि फोर्स एक ऐसी मेजरमेंट है जिसमें आपको, अ, मतलब फोर्स को नापना है तो उसको जो है ना आपको उसका मैग्नीट्यूड भी बताना पड़ेगा, उसके डायरेक्शन भी बतानी पड़ेगी। जैसे मान लीजिए कि पाँच न्यूटन आपने फोर्स लगाया, ठीक है, इसको मान लेते हैं पाँच न्यूटन, तो किस डायरेक्शन में लगाया, लेफ्ट लगाया, राइट लगाया, अ, राइट, लेफ्ट, नॉर्थ, साउथ या किसी और डायरेक्शन में, वो डायरेक्शन भी बताओ भाई किस डायरेक्शन में फोर्स लगाया, तभी इसका मीनिंग निकलेगा कुछ, ठीक है। तो आपने ये भी बताना जरूरी है कि कितना मैग्नीट्यूड है, पाँच न्यूटन है, दस न्यूटन है, बीस न्यूटन है, और किस डायरेक्शन में है, ये दोनों चीजें बताएँगे तभी फोर्स को आप डिफाइन कर पाएँगे अच्छे से, ठीक है। ठीक है, मान लीजिए कि एक फोर्स है ऐसे और एक ये दूसरा फोर्स है, मान लेता हूँ ऐसे, ठीक है, दोनों फोर्स एक नहीं है, अलग-अलग फोर्स है, है ना। अब देखिए एक और मैं फोर्स ऐसा बना देता हूँ, तो इन दोनों की अगर मैं देखूँ, इन दोनों की मैग्नीट्यूड तो लगभग सेम है, डायरेक्शन अलग-अलग है, तो दोनों अलग-अलग फोर्स है। और इन दोनों में देखिए डायरेक्शन तो एक तरफ है पर मैग्नीट्यूड अलग-अलग है, इसकी ये ज्यादा फोर्स है और ये कम फोर्स है, है ना, पर डायरेक्शन सेम है दोनों की। तो आप समझ रहे हैं कि किसी भी फोर्स को समझाना है आपको किसी को तो उसके डायरेक्शन भी बताना जरूरी है, उसका मैग्नीट्यूड भी बताना जरूरी है, ठीक है। आ, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, When describing force, it is necessary to specify the strength of the applied force. Strength of the applied force के कितना फोर्स लगाया गया है, पाँच न्यूटन, दस न्यूटन, पचास newton, and the direction in which it is working. The strength of the force is usually expressed by its magnitude. In addition to magnitude, a force always has a direction. कि फोर्स के साथ हमेशा उसके डायरेक्शन भी जुड़ी होती है साथ में। The direction of the force is away from us when we push something and towards us when we pull something. बोल रहे हैं कि फोर्स की डायरेक्शन जब आप किसी चीज को पुश करते हैं, धक्का देते हैं, तो सामने की तरफ होता है, है ना। और जब आप किसी चीज को खींचते हैं अपनी तरफ तो आपकी तरफ होता है डायरेक्शन फोर्स का। जाहिर सी बात तो होगा ना, किसी चीज को आप धक्का देंगे, मान लीजिए धक्का, तो दूसरी तरफ होगा, आपसे ऑपोजिट साइड में उसका फोर्स के डायरेक्शन। जबकि आप किसी चीज को अपनी तरफ खींचेंगे तो आपकी तरफ होगी डायरेक्शन फोर्स की, जाहिर सी बात है। आगे बोल रहे हैं प्रेशर। प्रेशर क्या चीज होती है? फोर्स पर यूनिट एरिया को ही प्रेशर बोल देते हैं। जैसे कि ये है कील, कील के ऊपर एक प्रेशर फोर्स लगाया जा रहा है ना, मान लीजिए एक न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं, पर देखिए कितनी छोटी सी जगह पे वो फोर्स लग रहा है ना, एक सुई टाइप का ये आगे बिल्कुल कील है ना, तो इतनी छोटी सी जगह पे फोर्स लगेगा ना तो बहुत असर दिखेगा उस चीज पे, मतलब इसका प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ गया, ठीक है। प्रेशर आप जो है एक तरह से बोल सकते हो कि उस फोर्स का असर कितना पड़ेगा किस चीज पे, है ना। या कहें तो force per unit area, force को आप डिवाइड कर दिए एरिया से।
मतलब कि सेम फोर्स अगर बहुत ही छोटी सी एरिया पे लग रहा है तो हाई प्रेशर, और सेम फोर्स एक बड़े एरिया पे लग गया, मान लिया कि स्कील को हटा दीजिए, डायरेक्टली इन्होंने अपनी उंगली इसके ऊपर रख दी तो बड़े एरिया पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया वो एक न्यूटन का फोर्स, तो इस लकड़ी के ब्लॉक पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा खास, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिख रखा है force can make objects move and direction and change direction, force has other effects too, कि फोर्स के जो है ना बहुत सारे काम है, उसी में से एक काम है आपका क्या, when a force pushes a solid object it causes pressure, कि किसी भी चीज को आप पुश करते हैं तो उस पर एक प्रेशर पड़ता है फोर्स की वजह से। Pressure is a measure of how concentrated the force is, कि कितनी छोटी जगह पे वो फोर्स लगाया जा रहा है, इसकी मेजरमेंट है प्रेशर। कैसे निकालते हैं, फोर्स को डिवाइड कर दीजिए एरिया से, तो आ जाता है आपका प्रेशर। आगे बोल रहे हैं in simpler words the same force on a large area gives low pressure, कि बड़े एरिया पे सेम फोर्स आप लगाएँगे तो वो लो प्रेशर कहलाएगा, जबकि same force on small area gives high pressure, कि उतना ही फोर्स आप एक बहुत ही छोटे से एरिया पे लगाइए, जैसे कि कील लगा रहा है, तो वो हो जाएगा आपका हाई प्रेशर, ठीक है, समझ गए आप। आगे देखिए, do you know how does a sharp knife cuts cheese very easily, कि एक जो है तेज धारी चाकू चीज को आसानी से काट देता है। आप उसे चम्मच से काटने की कोशिश करिए, नहीं काट पाएँगे आसानी से, बहुत ताकत लगानी पड़ेगी, जबकि नाइफ से आराम से काट सकते हैं उसको आप इजीली। क्यों? क्योंकि प्रेशर का कॉन्सेप्ट आ गया ना भाई, एक बहुत ही छोटे से एरिया पे आपके फोर्स हाथों की जो होती है वो लगाने में हेल्प करता है एक शार्प नाइफ, तो हाई प्रेशर क्रिएट हो जाता है वहाँ पे। जबकि एक चम्मच से आप काटने की कोशिश करेंगे तो एक बड़े एरिया पे वो जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, आप जो फोर्स लगाएँगे, तो हाई प्रेशर नहीं हुआ ना, वो काट ही नहीं पाएगा उसको आसानी से। ये बोल रहे हैं the area of contact between a sharp knife and the piece of cheese is very small, ठीक है, और इसी की वजह से हाई प्रेशर जनरेट होता है। आगे बोल रहे हैं, देखिए एक बहुत ही अच्छी एक्टिविटी दे रखी है, बोले कि आप ना किसी एक बिस्तर के ऊपर जो है ना, एक बेड है, बेड के ऊपर गद्दा बिछा होगा, उसके ऊपर आप खड़े हो जाइए, खड़े हो जाएँगे तो गद्दा दबेगा, तो उस वजह कितना दबा है ना उसे आप ऑब्जर्व करने की कोशिश करिए, या फिर अपने फ्रेंड से बोलिए कि वो ऑब्जर्व करे कि भाई गद्दा कितना दबा है, एक इंच दबा है, दो इंच दबा है, ढाई इंच दबा है, कितना दबा है। आप उस पर खड़े हैं तो जाहिर सी बात है गद्दा दबेगा उस जगह से। अब आप उस गद्दे पे लेट जाइए, अब बताइए कि वो कितना दबा है, अपने दोस्त से बोलिए, आप खुद तो नहीं देख पाएँगे लेटने के बाद, तो आप अपने दोस्त से पूछिएगा कि अब कितना दबा है, अब कितना दबा है, एक इंच दबा होगा या आधा इंच दबा होगा या फिर सवा इंच दबा होगा। तो इन दोनों में फर्क आ गया। आप जब खड़े थे ना उसी गद्दे के ऊपर तो ज्यादा दब रहा था वो गद्दा, जबकि आप लेट गए तो कम दब रहा है, इसलिए क्योंकि जब आप एक बार लेट जाते हैं गद्दे के ऊपर तो आपकी बॉडी का जो फोर्स है वो एक बड़े एरिया पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, जिसकी वजह से प्रेशर ओवरऑल कम हो जाता है, ठीक है? इसकी वजह से गद्दा ज़्यादा नहीं दबता, जबकि आप एक जगह पे खड़ा हो गए तो खड़े होने के बाद वो कॉन्सेंट्रेटेड जगह पे, एक छोटी सी जगह पे आपके पूरी बॉडी का फोर्स जो है लग रहा होगा तो हाई प्रेशर क्रिएट हो गया, ठीक है? बोल रहे हैं the above activity shows that the effect of force depends on the area over which the force is acting. This effort of force is measured by the quantity called pressure. Pressure का फॉर्मूला होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है। आगे बोल रहे हैं, देखिए आगे एक और प्रैक्टिकल बोल रखा है, पर मेरे हिसाब से ये एक्यूरेट नहीं है प्रैक्टिकल काफी हद तक। ये बोल रहे हैं कि आप जो है एक पेंसिल लीजिए, उसके ऊपर जो है एक बुक को बैलेंस करने की कोशिश करिए, जबकि आप उसी बुक को अपने हाथ पे बैलेंस करिए, डायरेक्ट अपने हाथों के ऊपर रख लिए बुक को, तो आप बैलेंस कर पाएँगे, ठीक है। इससे समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि प्रेशर का डिफरेंस कुछ कुछ होता है, पर ये कोई बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग वाली चीज नहीं है। ऐसा हम तो एक प्रैक्टिकल देख ही चुके हैं, ये वाली एक्टिविटी, उससे हमें अच्छे समझ में आ गया। ये वाला प्रैक्टिकल रहने दीजिए। आगे बोल रहे हैं, वैसे मैं इसको अगर डिटेल में बताना चाहूँ ना तो ये कहना चाह रहे थे कि क्योंकि बैलेंस करना मुश्किल है पेंसिल के ऊपर, तो जाहिर सी बात है वहाँ पर हाई प्रेशर लग रहा है और आपका जो है बैलेंस करना आसान है हाथों के ऊपर बुक को, तो मतलब कि वहाँ पे जाहिर सी बात है लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है। तो ऐसा हमेशा नहीं होता है, मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि ऐसा होता हो, और होता भी है तो इसका रीजन क्या होगा और इसका मतलब इससे रिलेटेड कोई सॉलिड आर्ग्यूमेंट के बारे में मुझे नहीं पता कि ऐसा कैसे कह सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज को हम रह दे, रह दे, रहने देते हैं इस चीज को। हम आगे देखते हैं यूनिट्स ऑफ प्रेशर। बोल रहे हैं कि प्रेशर क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है। ऐसा यूनिट जो है आपकी फोर्स की होती है न्यूटन, और ऐसा यूनिट आपकी एरिया की होती है मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो इसलिए आपका प्रेशर का फॉर्मूला, फॉर्मूला कह रहा हूँ, आपका यूनिट क्या हो गई, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। न्यूटन मतलब कि फोर्स कितनी लगाई जा रही है पर मीटर स्क्वायर, मतलब कि पर्टिकुलर एरिया के ऊपर, ठीक है। तो कहते हैं कि एक न्यूटन जब लगता है एक मीटर स्क्वायर एरिया के ऊपर तो उसको बोल देते हैं हम वन पास्कल, ठीक है। फिर से समझाता हूं मैं आपको, जब एक न्यूटन का फोर्स, एक न्यूटन का फोर्स कितना हो गया आपका, लगभग लगभग हो गया कि 100 ग्राम कोई अगर चीज है, 100 ग्राम की चीज, उसको उठाने में जितना फोर्स लगता है ना वो होता है एक न्यूटन। तो उतना ही फोर्स अगर लगा हो एक मीटर स्क्वायर एरिया पे, मतलब कि आप ना 100 ग्राम का वजन रख दीजिए एक मीटर स्क्वायर एरिया पे, ठीक है, तो जो फोर्स होगा वो कहलाएगा आप, जो आपका प्रेशर होगा वो कहलाएगा एक पास्कल। मतलब एक पास्कल कोई बहुत बड़ा यूनिट नहीं हुई, छोटी सी यूनिट हो गई है ना। आगे बोल रहे हैं एग्जाम्पल ऑफ प्रेशर।
फर्स्ट में बोल रहे हैं आपका a potter puts a round piece of cloth on his head. The potter carry heavy load on their head. The cloth increases the area of contact between the head and the load. This way the they reduce the pressure on head which help them to carry load. बोल रहे हैं कि कूली वगैरह को आपने देखा होगा। तो कूली क्या करते हैं कि एक ना कपड़ा लपेट लेते हैं अपने सिर के ऊपर, जिसके ऊपर वो रख लेते हैं बैग वगैरह। क्यों? क्योंकि बैग को अगर वो डायरेक्ट रखेंगे तो हाई प्रेशर क्रिएट होगा, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी तकलीफ़ हो सकती है, ज़्यादा वज़न नहीं उठा पाएँगे। तो अपने सिर के ऊपर का सरफेस एरिया बढ़ा लेते हैं। सरफेस एरिया कैसे? ये कपड़ा लगा के। सरफेस एरिया बढ़ गया तो उस पर सेम फोर्स जब पड़ती है बैग की तो बड़े एरिया में डिवाइड हो जाता है, मतलब कि प्रेशर ओवरऑल कम हो जाता है इनके सिर के ऊपर, जिसकी वजह से अच्छा हेवी लोड उठा के ले आ सकते हैं। आगे बोल रहे हैं for us walking on the sand is difficult but camel walks easily on it because camels have large padded feets. बोल रहे हैं कि कैमल के पैर होते हैं चौड़े चौड़े, जिसपे कि उनके जो वज़न है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है उन चौड़े चौड़े पैरों पे, जिससे कि वो आसानी से चल पाते हैं रेत पे, वरना उनके पैर धस जाएँगे। आगे बोल रहे हैं it is easier to hammer a sharp nail into a wall. बोल रहे हैं कि एक बिल्कुल ही शार्प तेज धार वाली जो नेल है ना, मतलब कि कील, उसे आप आसानी से ठोक सकते हैं दीवार के अंदर, जबकि एक शार्प नेल अगर कोई नहीं हो, मान लीजिए कि चौड़ा सा टुकड़ा हो कोई लोहे का, उसे ठोकना बड़ा मुश्किल है दीवार के अंदर। क्यों? क्योंकि आपको फिर बहुत बहुत ज़्यादा फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी उसे ठोकने के लिए दीवार में, ठीक है। जबकि एक शार्प नेल है वो आसानी से घुस जाएगी, क्योंकि हाई प्रेशर आप क्रिएट कर सकते हैं एक छोटे से जगह पर। आप ज़्यादा मतलब जो फोर्स आप लगाएँगे वो एक बहुत छोटे से एरिया पे कॉन्सेंट्रेटेड होगा ना, मतलब प्रेशर बहुत ज़्यादा क्रिएट कर पाएँगे आप थोड़े से फोर्स के अंदर ही, इसलिए वो अंदर घुस जाएगा। जबकि एक चौड़े सरफेस वाला कोई लोहे का टुकड़ा होगा, उसे अंदर घुसाने के लिए आपको उससे बहुत बहुत ज़्यादा फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। आगे बोल रहे हैं the straps of shoulder bags are made broader. बोल रहे हैं कि देखिए ये कह रहे हैं कि ये जो स्कूल बैग्स होते हैं, ये शोल्डर पे लटकाने वाले, इनके स्ट्रैप्स को चौड़ा चौड़ा बनाया जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो वज़न है, मतलब कि जो फोर्स लगाएगा नीचे की तरफ़ बैग में जब आप साम, सामान भर के लटकाएँगे, तो ये फोर्स अच्छे से डिवाइड हो जाए ज़्यादा से ज़्यादा एरिया पे आपके शोल्डर के ऊपर, ताकि आपको ज़्यादा प्रेशर फील ना करना पड़े। उसके बजाय अगर इसमें पतला सा धागा टाइप का छोटी सी रस्सी अगर बांधी आती तो वो आपके शोल्डर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाती और आपके जो है शोल्डर में तकलीफ़ होना शुरू हो जाती, ठीक है। तो उसके प्रेशर को कम कर दिया जाए, इसलिए इसके स्ट्रैप्स को चौड़ा बनाया जाता है।
आगे बोल रहे हैं army tanks move on caterpillar tracks, it increase it increases the area of contact with the ground. Like army के टैंक्स जो है इनके अंदर जो है पहिए तो लगे ही होते हैं, पर फिर भी एक अलग से बेल्ट लगा दी जाती है, है ना। इस बेल्ट से क्या होता है कि कोई बहुत ज्यादा गड्ढा हो या फिर कोई कीचड़ वाला एरिया हो, उस पर भी ये आराम से चल सकता है। क्यों? क्योंकि इसका वजन होता है बहुत ज्यादा टैंक्स का। इतने ज्यादा वजन के साथ अगर ये किसी इस तरीके के मिट्टी वाले जगह पर चलेंगे तो धंस सकते हैं इसके पहिए। पर ये बड़े से एरिया पे इस बेल्ट के ऊपर पूरा वजन जब इनका आ जाता है ना, तो इसका ओवरऑल प्रेशर कम हो जाता है टैंक का, तो जिसकी वजह से ये, अ, रेत के अंदर या फिर जमीन के अंदर धंसते नहीं आसानी से, या दलदल के अंदर भी धंसते नहीं आसानी से, ठीक है। यहाँ देखिए एग्जैक्ट फोटो जो अभी है मैंने आपको दिखाई गूगल से, है ना, तो इत्तेफाक हो गया ये, इन्होंने भी लगता है गूगल से ही कॉपी करी है। आगे बोल रहे हैं यहाँ पे व्हाट यू लर्न में फर्स्ट है आपका dash made many discoveries about force, तो जवाब है सर आइजैक न्यूटन। दूसरा है a force is expressed by its magnitude and direction. आगे है आपका the force, the same force on large area gives low pressure, सही बात है। आगे है आपका pressure is directly proportional to the applied force, ये भी सही बात है कि प्रेशर किस बात पे डिपेंड करता है कि कितना ज्यादा फोर्स लगाया जा रहा है। आगे बोल रहे हैं द, और इस बात पे इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वो, मतलब कि जितना ज्यादा एरिया होगा ना जिस पे फोर्स लग रहा हो उतना ही कम प्रेशर भी क्रिएट होगा, ये बात भी सच है। बोले the sharp edge has a very small area of contact, सही बात है कि कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट जो है बहुत ही छोटे एरिया का कॉन्टेक्ट बनाती है किसी चीज से, जिसकी वजह से अगर उस पर आप फोर्स लगाएँगे ना तो बहुत ज्यादा प्रेशर बनेगा। आगे बोल रहे हैं pressure exerted by liquid, liquid के ऊपर भी प्रेशर बनता है भाई, वो कैसा होता है देखते हैं। If you put your finger over the end of a tap when it turns on you can feel the water pressure pushing your fingers. बोल रहे हैं कि पानी जब आ रहा है उसके ऊपर आप उंगली रखिएगा, आपको फील होगा कि आपकी उंगली को धकेला जा रहा है, किस चीज से, पानी से। This push is due to the weight of the water in pipes coming from the cold water, uh, cold water tank in the roof. In the same way, water pushes down on you as you drive beneath the surface of water in swimming pool. बोल रहे हैं कि पानी जो है आपके हाथ को धकेल क्यों रहा था, क्योंकि उसके अंदर एक वजन होता है, वजन होता है तो आप वो नीचे जाने की कोशिश करेगा, जमीन की तरफ जाने की कोशिश करेगा, बीच में आपकी उंगली आ गई तो उसे हटाने की कोशिश करेगा, एक प्रेशर लगाएगा आपके ऊपर। वैसे ही होता है जब आप स्विमिंग पूल में होते हैं। अब स्विमिंग पूल के अंदर मान लिया आप तैर रहे हैं तो यहाँ पे पानी आपके ऊपर प्रेशर लगाता है काफी ज्यादा, ठीक है। नॉर्मल एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो होता ही है, बाहर हैं हम, है ना, जैसे ये सब बाहर हैं, बाहर हैं तब भी प्रेशर लग रहा है एटमॉस्फेयर का, पर पानी उससे भी ज्यादा भारी होता है, इसके अंदर जाएँगे तो उससे भी ज्यादा प्रेशर लगेगा आपके ऊपर, ठीक है। और हम तैर क्यों पाते हैं, क्यों कि कैसे तैर पाते हैं हम, कि अपने सरफेस एरिया को जितना हो सके उतना बढ़ाने की कोशिश करते हैं हम, थोड़ी देर के लिए बढ़ाने की कोशिश करते हैं, फैलने की कोशिश करते हैं पानी के अंदर, कि, अ, जिससे कि हम जो है सतह पर ही रहें, नीचे डूबे ना, ठीक है? सतह पे रहेंगे क्यों? क्योंकि ज़मीन भी ये पानी भी तो धकेल रहा है ना चारों तरफ़ से हमें, धकेल रहा है, वो भी चाहता है पानी कि हम अंदर ना रहे, हम बाहर निकल जाएँ, ठीक है? पर हमारा वज़न आमतौर पे थोड़ा ज़्यादा होता है, इसलिए हम आसानी से बाहर तो नहीं निकलते, पर हाँ सतह पर ज़रूर रह जाते हैं, ठीक है? अगर हमारे हम कोई पत्थर वत्थर लेकर कूदें इसके अंदर स्विमिंग पूल में, तब ज़रूर डूब जाएँगे। आगे बोल रहे हैं the deeper you go the greater the weight of water pushing down on you and the greater the pressure of water. बोल रहे हैं कि जितना आप गहरा जो है स्विमिंग पूल के अंदर जाओगे, उतना ही ज़्यादा आपको दबाव फील होगा अपने ऊपर पानी का, क्योंकि आपके ऊपर फिर पानी का ज़्यादा दबाव फील होगा, है ना? ऐसा लगेगा हर चीज़ दबी दबी सी आपकी बॉडी के अंदर। If you have ever dived down the bottom of the deep swimming pool, you may have not noticed that your ear felt uncomfortable. आपके कान जो है वो तो खुले हुए होते हैं ना काफ़ी हद तक, तो उसके अंदर आपको दबाव फील हो सकता है काफ़ी, अगर बिल्कुल गहराई में आप चले आए पानी के तो। This is due to increase pressure of water compressing the air in your inner ear. आगे बोल रहे हैं, do you know the study of pressure in liquid is called hydraulics. के प्रेशर को स्टडी करना लिक्विड की, उसको हम हाइड्रोलिक्स बोलते हैं। बोलते हैं ना हाइड्रोलिक मशीन्स, है ना? आपके जो बुलडोजर वगैरह काम करते हैं वो किस चीज पे काम करते हैं? हाइड्रोलिक्स पे ही तो काम करते हैं। आगे और भी बहुत सारी चीजें काम करती है हाइड्रोलिक्स पे। आगे बोल रहे हैं from the Greek word water hydr and pipe aulos, ठीक है, हाइड्रोलिक्स बन गया उससे। आगे बोल रहे हैं एक एक्टिविटी दे रखी है, देखिए इस एक्टिविटी में क्या बोल रहे हैं कि एक जो है प्लास्टिक की थैली ले ली, उसमें पानी भर लिया और कई सारे छेद कर लिएगा उसमें। अब उस पर जैसे जैसे आप प्रेशर बढ़ाते जाएँगे ना उस पानी थैली के ऊपर, वैसे वैसे आप देखेंगे कि पानी के निकलने की स्पीड ज्यादा बढ़ रही है। इससे पता चल रहा है कि भाई प्रेशर से, मतलब प्रेशर जो आप लगाते हैं ना उसका असर दिखता है पानी के ऊपर कि वो कितना जो है चीजों को मतलब धकेलने की कोशिश कर रहे हो, वो प्रेशर फील होता है आपको हर जगह पे। तो पानी के अंदर भी जाएँगे तो पानी का प्रेशर आपको फील होगा इतना ज्यादा जितनी गहराई में जाएँगे, समझ रहे हैं? मतलब कि ये फोर्स जो आप प्रेशर के साथ लगा रहे हैं वो फोर्स यहाँ पे आपको पानी के साथ निकलता हुआ दिख भी रहा होगा कि तेज तेज पानी निकल रहा है उससे। ओवरऑल ये एक्सपेरिमेंट बस आपको ये समझाने के लिए कि भाई ये जो प्रेशर प्रेशर का कॉन्सेप्ट है वो कुछ भी नहीं है, बस एक फोर्स है जो जितने छोटे एरिया पे लगता है उतना ज्यादा प्रेशर क्रिएट होता है, ठीक है। तो बस फोर्स को समझने के लिए कि पर यूनिट एरिया वो कैसे काम करती है, वही आपका प्रेशर है। आगे बोल रहे हैं do you know submarines have very thick long tail so they can stand the water pressure when they dive deep down, uh, dive down deep.
टेल नहीं है, वॉल है, है ना, स्ट्रॉन्ग वॉल्स। बोले कि सबमरीन जो होते हैं के रहा देखिए इस तरह का होता है सबमरीन, ये पूरा डूबा हुआ होता है पानी के अंदर आमतौर पे, ठीक है, इस तरीका दिखता है डूबने के बाद। तो बहुत ज्यादा इसे गहराई में गोता लगाना होता है, तो उस पॉइंट पे कहीं बाहर के हाई प्रेशर की वजह से वो इसे पिचका ना दे टैंक को, इसीलिए इस सबमरीन को जो है ना बहुत ही मोटे चादर से बनाया जाता है लोहे की, ठीक है। दो वजह होती है, एक तो होता है कि भाई इसको भारी से भारी बना लो, थोड़ा सा भारी बनाओगे तो क्या होगा, डूबने में आसानी होगी, ठीक है। और इसको फिर वापस सतह पे कैसे लाएँगे उसका भी तरीका होता है कि कैसे लाते हैं। फ़िलहाल जो है इसको डुबाने में काफी आसानी हो जाती है और साथ में मजबूती भी मिलती है कि आसपास में कोई ब्लास्ट वगैरह हो, किसी दुश्मन ने गोली मारी या फिर मिसाइल फेंक के मारी तो उससे ही बचा रहे थोड़ा सा। और साथ में ये रहता है कि भाई इस प्रेशर से पिचक विचक नहीं आया कहीं से ये, क्योंकि आप एक नॉर्मल कैन वगैरह या प्लास्टिक की बोतल आप देखोगे ना, पानी के बहुत ज्यादा गहराई में उसे डाल दोगे तो, तो आसानी से पिचक जाता है, ठीक है। आगे क्या बोल रहे हैं दो पॉइंट्स में, liquids exert equal pressure at same depth. के बोल रहे हैं कि जितनी गहराई में जाओगे उतना ज्यादा आपको प्रेशर फील होगा। जैसे कि यहाँ पर इस ऊंचाई पे ये भी एक गहराई है, छोटी सी गहराई, तो वहाँ पे ज्यादा प्रेशर नहीं है। और गहरा जाएँगे थोड़ा ज्यादा प्रेशर फील होगा, और ज्यादा गहरा जाएँगे तो और ज्यादा प्रेशर फील होगा, यहाँ पे तेज पानी बाहर निकलना है ना। पर सेम हाइट के ऊपर देखिए, सेम हाइट पे तीन छेद कर रहे हैं, उन पे तीनों जगह पे सेम प्रेशर फील होगा, ठीक है। इतना आपको पता होना चाहिए, इतना हर एक बच्चे को जिसने साइंस पढ़ी है थोड़ी सी, उसे पता होना चाहिए कि जो लिक्विड के अंदर सेम हाइट के ऊपर सेम तरह का प्रेशर होता है। आगे बोला the pressure exerted by liquid increases with depth, जितना डेप्थ बढ़ाएँगे उतना ज्यादा इंक्रीज होता जाएगा प्रेशर उस पानी का। तो फील हो रहा है ना, देखिए यहाँ पे ज्यादा प्रेशर है तभी तो ये ज्यादा स्पीड से बाहर निकल रहा है लिक्विड। वही चीज हो रही है, जैसे हम प्रेशर बढ़ा रहे थे इस थैली के अंदर, वैसे वैसे लिक्विड ज्यादा तेजी से बाहर निकल रही थी, वही चीज हो रहा है वहाँ पे। आगे यही था एक्टिविटी में आपके। आगे बोल रहे हैं प्रेशर एक्सर्टेड बाय गैस। अब गैस भी तो एक्सर्ट करता है प्रेशर काफी। बोल रहे हैं gases also exert pressure to understand that is perform some activity. Activity में क्या बोल रहे हैं कि गुब्बारा फुला लिए, गुब्बारा फुलाएँगे तो आप क्या देखेंगे कि जैसे उस गुब्बारे को छोड़ेंगे, आप छोड़ेंगे तो यहाँ से तेज स्पीड से हवा बाहर निकलेगी। भैया अगर ये इतनी स्पीड से बाहर निकल रही है हवा तो इसका यही तो मतलब है कि इसके जो है वॉल्स हैं, मतलब कि गैस जो है इस गुब्बारे के अंदर बहुत ज्यादा प्रेशर बनाई हुई थी, ठीक है। ये निकलना चाह रही थी इस गुब्बारे से बाहर, जैसे कि पानी निकलना चाह रहा था यहाँ से बाहर, है ना। जैसे छेद करा हमने, पानी जल्दी से स्पीड से बाहर आया, तो यहाँ पे प्रेशर बना हुआ था, मतलब प्रेशर तो यहाँ भी बना था, यहाँ भी बना था, कम कम बन रहा था, जैसे जैसे नीचे आ रहे थे ज्यादा बन रहा था, वैसे ही यहाँ पर भी प्रेशर बना हुआ था ताकि वो जरा सी भी जगह उसे मिले और बाहर भागे निकल के गैस। तो वो भी तो प्रेशर का एक एग्जाम्पल हो गया। तो एयर भी प्रेशर को एक्सर्ट करता है चीजों पे, ठीक है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर पढ़ लेते हैं क्या चीज होती है भाई। Atmospheric pressure, air particles move to occupy any available space. बोल रहे हैं कि हवा के पार्टिकल जो भी जगह देखते हैं उस जगह को घेर लेते हैं। Gravity pulls air towards the earth surface.
देखिए ये है अर्थ अर्थ के ना आसपास जो है हवा के मॉलिक्यूल्स हवा के मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं? एटम्स और मॉलिक्यूल्स ही तो होते हैं, ठीक है? हवा के अंदर क्या होता है? नाइट्रोजन का एटम्स होते हैं, उसके अंदर ऑक्सीजन के एटम्स होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड है, उसके मॉलिक्यूल्स होते हैं। मतलब कि अल्टीमेटली वो भी तो मास ही है, उसमें भी तो कोई भार होता है थोड़ा सा। हवा के अंदर बहुत कम वेट होता है, पर होता है उसके अंदर भी वेट भाई। तो वो सारी चीजें भी धरती के आसपास ही रहती हैं ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। आसपास रहेंगी तो भाई एक दबाव बनाएँगी हर एक चीज पे जो भी उसके नीचे होगी। तो उसके नीचे कौन होते हैं? हम होते हैं इंसान। इंसान, जानवर, जितनी भी चीजें दुनिया के अंदर हैं, चाहे वो पेड़ हो, पौधे हो, खाली जमीन हो, या फिर ये हो क्या बोलते हैं समुद्र वगैरह, इंसान वगैरह, हर चीज के ऊपर प्रेशर लग रहा है सेम बिल्कुल जितना एटमॉस्फेयर का प्रेशर है वहाँ पे, ठीक है। तो उस चीज को ही हम बोल देते हैं, या फिर कहें तो जो एयर है वहाँ पे उसका प्रेशर, जैसे पानी के अंदर गए तो पानी का प्रेशर लग रहा था, वैसे ही नॉर्मल हम एटमॉस्फेयर के अंदर बैठे हैं तो एटमॉस्फेयर का प्रेशर लग रहा होता है। बस उसके हम आदी हो चुके हैं, मतलब कि हमारे लिए कॉमन हो चुका है बिल्कुल, उसका बचपन से ही फील कर रहे थे जब से पैदा हुए हैं, और जब तक मरेंगे तब तक फील ही करते रहेंगे, तो इसलिए हमें ज्यादा कुछ फील नहीं होता, पर वो एग्जर्ट कर रहा होता है कॉन्टिन्यूअसली हमारे ऊपर एक फोर्स, जिसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ये बोल रहे हैं particles of air strikes the earth surface all the time creating a pressure known as atmospheric pressure. Gas gas does not have to be inside a container to have pressure. When we climb to the top of the mountain there is less air pressing on us. बोल रहे हैं कि जब आप बहुत ऊंचाई पे चले आते हैं ना, जैसे कि आप जो है चले गए पहाड़ वगैरह पे, तो वहाँ पे आपको कम फील होगा प्रेशर। क्यों? क्योंकि आप जो है जमीन से काफी ऊंचाई पे आ चुके हैं और जमीन के पास ज्यादा हवा है, मतलब कि हवा जो है जमीन की तरफ से लेकर वो काफी ऊंचाई तक होता है ना लेयर उसकी, तो लेयर है काफी मोटी सी, तो ज्यादा आपके ऊपर हवा का प्रेशर रहेगा। जबकि आप ऊंचाई पे चले आएँगे तो उसके ऊपर इतनी मोटी लेयर बची नहीं होगी अब हवा की कि ज्यादा आपके ऊपर प्रेशर लगाया जा सके, इसलिए आपको कम प्रेशर फील होता है पहाड़ी इलाकों पे। और आप ये भी देखेंगे कि वहाँ पे कम टेम्परेचर पे ही पानी जो है उबल जाता है। पानी उबालने के लिए आपको ज्यादा टेम्परेचर की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो प्रेशर ही कम है ओवरऑल वहाँ पे। प्रेशर प्रेशर कम होता है ना कहीं पे भी, तो वहाँ पे पानी जल्दी उबल जाता है, पानी या कोई भी लिक्विड। ये चीज आप पढ़ेंगे आगे क्लासेस में। So the air pressure at the top of the mountain is less than at the bottom of the mountain. बोले do you know A manometer is a simple instrument to showing the difference in pressure between gases or liquid. कि मैनोमीटर जो है उससे आप प्रेशर पता लगा सकते हैं किसी भी चीज का, कहें तो प्रेशर का डिफरेंस पता लगा सकते हैं। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? The atmosphere is thickest at the earth surface. Earth के सरफेस के पास सबसे ज्यादा मोटी लेयर होती है अर्थ की, जाहिर सी बात है सबसे मोटी लेयर अर्थ के सरफेस पे ही तो होगी, है ना। सरफेस पे ही तो सबसे मोटी लेयर होगी अर्थ के एटमॉस्फेयर की। जब जब ऊंचाई पे चले आएँगे माउंटेन्स वगैरह पे, तो वो इतनी मोटी लेयर बची नहीं होगी वहाँ पे, क्योंकि काफी ऊंचाई पे ऑलरेडी आ चुके हैं हम, और ज्यादा ऊंचाई पे आएँगे तो एटमॉस्फेयर ही खत्म हो जाएगा फिर वहाँ से, है ना।
Earth surface and gradually becomes thinner with height above the planet's surface. बोले the atmosphere just gets thinner and thinner and less and less detect detectable. Therefore atmosphere is greatest at the planet surface. ठीक है? आगे बोल रहे हैं यूज़ ऑफ़ एटमॉस्फेरिक प्रेशर अच्छा एटमॉस्फेयर हर जगह पे नहीं होता। धरती के पास तो है एटमॉस्फेयर पर मार्स के पास नहीं है मरकरी के पास नहीं है। बहुत सारे ऐसे प्लैनेट्स हैं इनके पास एटमॉस्फेयर है ही नहीं, ठीक है? आगे बोल रहे हैं uses of atmospheric pressure atmosphere pressure atmospheric pressure का क्या फ़ायदा होता है? You can use atmospheric pressure to siphon water from tank. Use a clean tube and suck water into it from tank. Keep the end of the tube in the water. Take the other end from your mouth and hold it below the tank. The water uh, water flow down the tube from the upper tank due to atmospheric pressure. बोल रहे हैं कि आप जो है ना क्या करिए, ये ऊपर रखा हुआ है टैंक और ये नीचे रखा है टैंक। इससे बस एक बार एक पाइप ले आइए और पाइप को ना, पाइप का ऊपर वाला हिस्सा इधर होना चाहिए और नीचे वाला हिस्सा इधर। एक बार इसमें ना थोड़ा सा प्रेशर क्रिएट करके मतलब पानी को इसमें से ना थोड़ा सक करने की कोशिश करिए, ठीक है, ताकि आ जाए नीचे तक। एक बार पानी नीचे आ जाए ना तो आते ही चले आएगा जब तक ये पूरा खाली ना हो जाए टैंक, ठीक है। तो ऐसे आप पानी को ऊपर से नीचे ला सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है। अल्टीमेटली इस पानी को इधर लाना होता है एक बार नीचे, इस इस पॉइंट से नीचे, बस लाते ही जो है ना वो पानी फिर नीचे आता ही शुरू, आता ही चले आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ का है प्रेशर कम, आ, मतलब कि प्रेशर कम नहीं, प्रेशर यहाँ पर जो है ना बाहर का है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जो कि हेल्प करता है इसको दबाने के लिए, दब, दबाता है वो लिक्विड को, हमेशा दबा रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो एक बार जब इसे रास्ता मिल जाता है ना पानी को बाहर निकलने का, तो फिर ये निकलता ही चले आता है, यहाँ से हेल्प मिलती है इस एटमॉस्फेरिक प्रेशर की, और ये दबाकर जो है पानी को पूरे को बाहर निकाल देता है दूसरी तरफ़ से, ठीक है। और यहाँ पर एक दूसरा पॉइंट भी आ, काम करता है जिसको हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स। कैसे काम करती है? पानी का जो है ना ऊपर से हमेशा पानी नीचे आना चाहता है, तो पानी को इस पॉइंट से नीचे ले आओ, बस थोड़ा सा नीचे ले आओगे तो यहाँ पर वो खींचते ही चले आएगा। भाई वो ऊपर से पानी नीचे आना चाहता है, ठीक है, ग्रेविटी की वजह से, तब उसे मौका मिलेगा ऊपर से नीचे आने का तो आएगा नहीं पानी, तो आते ही चले आएगा, ठीक है। ये दोनों ही मिलके जो है ऊपर से पानी को नीचे ले आते हैं, एक तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर और एक ग्रेविटेशनल फोर्स। आगे बोल रहे हैं drinking through a straw make use of atmospheric pressure. बोल रहे हैं कि जब आप किसी चीज से स्ट्रॉ से कोई भी चीज पीते हैं ना लिक्विड, तो कर क्या रहे होते हैं आप ना लो प्रेशर क्रिएट कर रहे होते हैं ऐसे चूस के, ठीक है। तो लो प्रेशर क्रिएट करिए और साइड का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो इसके ऊपर दबाव बना रहा है आसपास के लिक्विड पे, जिसकी वजह से सारा लिक्विड इस पाइप के थ्रू आपके मुँह के अंदर चले आता है, ठीक है। आगे बोल रहे हैं it helps in making a fountain. Fountain बनाने का क्या फायदा होता है भाई? फाउंटेन में होता ये है कि आसपास बोल रहे हैं कि देखिए फाउंटेन होता क्या है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर से पानी को आप बाहर निकालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्पीड से पानी जाता है काफ़ी ऊंचाई तक, है ना? बस इस, यही आपका फाउंटेन काम कर सकता है प्रेशर के बेसिस पे। पर एक चीज़ समझिए कि फाउंटेन के अंदर ना एटमॉस्फेरिक प्रेशर का कोई खास काम नहीं होता। यहाँ पे देख रखा ना यूज़ ऑफ़ एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो फाउंटेन्स में एटमॉस्फेरिक प्रेशर का कोई काम नहीं होता इतना। वो तो नॉर्मल सा पंप से खींच कर उसमें डाल दिया जाता है, एटमॉस्फेयर का इतना काम नहीं रहता वहाँ पे। अल्टीमेटली नॉर्मल और प्रेशर है जिसकी वजह से डाला गया है। आपने वो मैकेनिकली क्रिएट करा है उस प्रेशर को अलग से। कैसे क्रिएट करा आपने? मोटर लगाई है उसके अंदर ताकि आप इस फाउंटेन के पानी को ऊपर से ऊपर तक उछाल सकें, ठीक है। बोल रहे हैं air pressure can push things, air pressure से चीजों को धक्का दिया जा सकता है। आगे बोल रहे हैं the instrument used for the measurement of atmospheric is called barometer. Barometer से आप जो है नाप सकते हैं प्रेशर किस चीज का। अच्छा, मैनोमीटर से आप प्रेशर का डिफरेंस नापते थे किसी भी दो चीजों के बीच में, जबकि बैरोमीटर से आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापते हैं, ठीक है। वन एट एटमॉस्फेरिक बोल दिया जाता है प्रेशर आमतौर पे सरफेस के पास अर्थ के जो होता है प्रेशर जो होता है एयर का, उसको वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोल दिया जाता है। There are two types of barometers. अच्छा, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर, प्रेशर है तो प्रेशर पास्कल में नापा जाता है ना, या फिर कहें तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में। तो कितना पास्कल का होता है एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर? तो होता है लगभग एक लाख पास्कल, ठीक है। ऑलमोस्ट वन लाख पास्कल का होता है आपका वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर। मतलब एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर अच्छा खासा प्रेशर होता है, जिसे हम जो है फील हमेशा से करते आ रहे होते हैं, इसलिए हमें पता नहीं चलता, पर है बहुत बहुत ज्यादा अमाउंट में ये प्रेशर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है, जिसे हम बहुत ही लाइटली ले लेते हैं। आगे है आपका there are two types of barometer, mercury barometer and anerometer, aneroid, aneroid barometer, ठीक है। एक होता है मरकरी का बैरोमीटर, एक होता है एनेरॉइड बैरोमीटर, दोनों के बारे में हम हायर क्लास में जानेंगे, ठीक है। देखिए एक है एक्टिविटीज में बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी, बोले ग्लास को आप पूरा भर लिए, पूरा भर लिए, फिर उसका उसका पलट दिए ध्यान से, तो आप देखेंगे कि पलटने के बाद भी ग्लास का पानी बाहर नहीं गिर रहा। क्यों नहीं गिर रहा? इसका बहुत ही सिंपल सा आंसर ये है कि भाई बाहर है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वो अंदर जाना चाहता है, पर हर तरफ से अंदर जाना चाहता है, वो इधर से भी अंदर जाना चाह रहा है, इधर से भी अंदर जाना चाह रहा है, इधर से भी अंदर जाना चाह रहा है। अब हर तरफ से एक साथ अंदर जाओगे तो फंस नहीं जाओगे, कहीं से भी अंदर नहीं जा पाओगे। तो यही होता है कि नॉर्मली जब आप इसको ग्लास को उल्टा करते हैं ना, नॉर्मल जब आप इसके ऊपर कोई कागज नहीं लगाते, तो क्या होता है साइड से जो है एक बार ग्रेविटी की वजह से फिसल जाता है पानी, थोड़ा सा फिसल जाता है, इधर से कोने से जरा जगह मिल जाती है हवा को बाहर निकल अंदर घुसने की, तो हवा अंदर घुसकर जो है ग्लास को ऑक्यूपाई कर लेता है और पानी को सबको बाहर निकाल देता है। जबकि आप जब एक पेपर इसके ऊपर लगा देते हैं और तब ग्लास को उल्टा रखते हैं, ठीक है, तब हवा को, बाहर की हवा को, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अंदर जाने की जगह ही नहीं मिलती, वो हर तरफ से एक साथ घुसने की कोशिश कर रहा होता है, तो वो अंदर तो घुस नहीं पाता, पर ओवरऑल इतना फोर्स जरूर लगाता है कि पानी नीचे ना गिरे, ठीक है, फोर्स लगाता है, उल्टा हेल्प कर देता है पानी को ऊपर ही रहने में। तो ये एक एग्जाम्पल है एटमॉस्फेरिक प्रेशर का, ठीक है। इस पे आप देख भी सकते हैं, ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली कि पानी के अंदर ग्लास में पानी भरा हुआ है ग्लास के अंदर और सामने कागज लगा हुआ, तब भी पानी नहीं गिर रहा है। क्यों नहीं गिर रहा है? क्योंकि ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ना, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बाहर से लग रहा है, वो नहीं घुसने दे रहा, आ, मतलब नहीं निकलने दे रहा इस पानी को बाहर ग्लास से। आगे बोल रहे हैं मैग्डेबर्ग एक्सपेरिमेंट। एक्सपेरिमेंट क्या बोला? अराउंड 1645, लगभग 16वीं सदी की बात बता रहे हैं। Otto von Guericke, Guericke, a German physicist, developed a first air pump. Using this pump, von was von Guericke was able to remove the air from sphere to create vacuum. बोल रहे हैं ना कि पहली बार इन्होंने एयर पंप बनाई थी, ठीक है, इन साइंटिस्ट ने। तो इन्होंने क्या करा कि एक बॉल ली, स्फेयर, स्फेरिकल बॉल, ठीक है, उसके अंदर में से सारी हवा बाहर निकालने की कोशिश करी। वैसे सारी हवा तो बाहर निकालना बड़ा मुश्किल है, सारी नहीं निकाल पाए होंगे पर काफी हद तक निकाल ली होगी इसके अंदर से हवा उन्होंने बाहर, और उसको सील कर दिया और उससे चिपका विपका के नहीं रखा इस स्फेरिकल बॉल को, मतलब कि दो हेमिस्फेयर थे। देखिए हेमिस्फेयर ये होता है आपका, एक स्फेयर होता है गोला, उसका आधा हिस्सा जो होता है उसका होता है आधा गोला, दो आधे गोलों को आपस में चिपका दिया, अंदर से वो खाली था, अंदर की सारी हवा बाहर निकाल दी, मान लेते हैं सारी हवा बाहर निकाल दी, अंदर हो गया वैक्यूम क्रिएट। आसपास में क्या हो गया फिर उसके, आसपास में क्या हो गया, आसपास में भाई फोर्स लग रही होगी, जाहिर सी बात है इस पूरे के पूरे स्फेयर के ऊपर, या कहें तो दोनों हेमिस्फेयर के ऊपर फोर्स लग रही होगी। कौन सी फोर्स? एटमॉस्फेरिक प्रेशर का फोर्स लग रहा होगा इसके ऊपर, है ना, जो इन दोनों को चिपकाए रखे हुए होंगे। अब उसमें क्या कर दिया, इस तरफ से भी कई घोड़े बांध दिए, उस साइड से भी कई घोड़े बांध दिए, दोनों को बोला कि भाई खींचो इसको जितना हो सके। खींचने की कोशिश करी पर नहीं खींचा ये। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर बहुत ज्यादा प्रेशर होता है जिसको ओवरकम करना बड़ा मुश्किल है। मैंने बताया नहीं, लगभग एक लाख पास्कल का होता है एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो इतना ज्यादा प्रेशर होता है, उससे हम कैसे जीत सकते हैं भाई। तो इसे बस हम फील नहीं कर पाते क्योंकि बचपन से ही हम पैदा हुए हैं इस प्रेशर के अंदर, पर बहुत ज्यादा प्रेशर होता है ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसकी वजह से ये दोनों टिके हुए हैं। इसी को आप ले आइए इत्मीनान से, वहां पे वैक्यूम में, मतलब के स्पेस के अंदर, वहां पे आप एक हाथ से ही अलग कर लेंगे, मतलब दोनों हाथों से आप अलग कर सकते हैं नॉर्मली, पर एटमॉस्फेयर के अंदर इसको अलग करना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो यही था आपका एक्सपेरिमेंट, जिससे आपको समझ में आया होगा अच्छे से कि भाई कितनी पावरफुल चीज है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और ओवरऑल आपको समझ में आया होगा कि फोर्स क्या होता है, प्रेशर क्या होता है, मास क्या होता है, ग्रेविटी क्या होती है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, बैरोमीटर क्या होता है। आगे देख लेते हैं जरा एक्सरसाइज।